हेलो दोस्तों, और स्वागत है आपका TotalPrep UPSC चैनल में, जिसमें अभी आप देख रहे हैं आज की सारी Current affairs का Rapid RoundUp। जी हाँ दोस्तों, the Hindu, Indian Express, PIB और भी दूसरी सोर्सेज से वो सारी न्यूज़ जो कि स्पेसिफिकली UPSC प्री के लिए इंपॉर्टेंट है, उन सबको कलेक्ट करके मैं लेके आया हूँ आपके लिए। और आने वाले 10 मिनट के अंदर हम आज की सारी इंपॉर्टेंट Current affairs से अप टू डेट हो जाएंगे। साथ ही साथ आपको मिलेंगे हाई पावर एमसीक्यूज़, वो एमसीक्यूज़ जो कि आज के लिए सबसे इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ हैं और जिनके बहुत ज़्यादा चांस है कि वो UPSC प्री में भी आ जाएँ। ठीक है, तो आगे बढ़ने के पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन को दबाइए, वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए कि आप कौन हैं, आप कहाँ से एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, क्या आपको अच्छा लग रहा है, क्या अच्छा नहीं लग रहा है। प्लीज़ मेरे वीडियोस को शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, अपने ग्रुप्स में शेयर करिए, ताकि और ज़्यादा लोग हम यहाँ पे इकट्ठा हो सकें और ये आपका अपना चैनल बनेगा। तो जिस तरह की आप रिक्वेस्ट डालेंगे उसी तरह के वीडियोस मैं आपको प्रोवाइड करता जाऊँगा। जिस तरह के आपके डाउट्स होंगे उनको मैं क्लैरिफाई करता जाऊँगा। आपका अपना चैनल जो है आपके बहुत काम आएगा। तो इसलिए प्लीज़ मेरे चैनल पर आप अपने दोस्तों को भी लेकर के आइए। ठीक है, तो चलिए अपने बारे में और ज़्यादा बात नहीं करते हैं, चलते हैं पहले आज के एमसीक्यू पर, देखते हैं पहला एमसीक्यू क्या है। इन सारे एमसीक्यूज़ के आंसर मैं वीडियो के एंड में आपको दूंगा। जो वीडियो पूरी देखेंगे उन्हें तो पूरी न्यूज़ मालूम चली जाएगी, तो उनको क्लियर हो ही जाएगा आंसर सारा का सारा। अगर आपको सीधा आंसर चाहिए तो आप सीधा वीडियो के एंड पर भी जा सकते हैं। The black swan event is a, एक ब्लैक स्वान इवेंट अगर आपने न्यूज़ में सुना हो, आजकल बहुत न्यूज़ में आता है, तो क्या क्या होता है ये? A, a long anticipated event, B a completely unexpected event, C a completely unpredictable event with severe consequences, D an event when a lot of black swans gather, gather near a river. ठीक है, दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। A grey rhino event is, ये मैंने तो आज पहली बार सुना है, मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए आपने आज पहली बार, आज पहली बार सुना है कि आज के पहले भी आपने सुना था। एस जयशंकर जो हमारे फॉरेन मिनिस्टर हैं, उनका टाइम्स ऑफ इंडिया में आज एडिटोरियल आया है। उन्होंने चाइना के बारे में, इंडिया चाइना रिलेशंस के बारे में, अमेरिका और चाइना के बीच में होते हुए कोल्ड वॉर के बारे में बहुत ही अच्छा उन्होंने आर्टिकल लिखा है। वो एक आईएफएस ऑफिसर है, हमारे फॉरेन सेक्रेटरी थे, तो जाहिर बात है उनसे इसी तरह की विद्वत्ता की, अ, अपेक्षा है। बहुत ही विद्वत्तापूर्ण उन्होंने आर्टिकल लिखा है। वो आर्टिकल तो खैर मेंस के लिहाज से इंपॉर्टेंट होगा। मैं बिल्कुल आपको स्ट्रांगली सजेस्ट करूंगा कि आप S Jaishankar article in Times of India Today करके आप सर्च करके उसको पढ़ लीजिए। जब प्री हो जाएगा एक बार तो मेंस के लिए हम इन सब चीज़ों पर भी निगाह डालेंगे। पर उसमें से जो एक बहुत बढ़िया टर्म मुझे आज पता चला, grey rhino. Grey rhino event क्या होता है? जैसे ब्लैक स्वान इवेंट होता है वैसे ग्रे राइनो इवेंट होता है। ठीक है, ग्रे राइनो को क्या बोलेंगे? भूरा गैंडा, है ना। What is it? A highly unanticipated event, B a highly probable yet neglected event, C a highly probable yet neglected event with a high impact, या D a highly probable neglected high impact event that happens regularly. ठीक है, इसमें से कौन सा क-, सही आंसर है आप अपने से, अ, एलिमिनेट करके पता करके रखिए, बाकी हम वीडियो के एंड में देखेंगे कि सही आंसर क्या है।
The proposed debt restructuring committee of RBI will be headed by, जो एक one time debt restructuring RBI ने ऑर्डर की है, ठीक है, उसको कैसे कैसे किया जाएगा, उसकी मोडालिटीज़ क्या होंगी, उसके लिए एक कमेटी बनाई जाएगी, उस कमेटी के हेड कौन होंगे ये डिसाइड हो चुका है। वो कौन है? A RBI governor, B RBI deputy governor, C finance secretary और D ICICI chairman mister K V Kamath. ठीक है, एलिमिनेशन मेथड से आप इसका आंसर निकाल के रखिए अगर आपको नहीं पता है तो, अगर पता है तो, तो बहुत अच्छी बात है। फिर आज का आखिरी क्वेश्चन है, cause of the huge blast in Beirut was. Lebanon की राजधानी है बेरूत, ठीक है, लेबनान और इसराइल के बीच में जो सी-, सीमा विवाद है उसके ऊपर अब आपको पढ़ लेना चाहिए। बेरूत में ब्लास्ट हो गया तो अब उस पर सवाल आ सकता है। ठीक है, गोलन हाइट्स, हिजबुल्ला जो एक शियाई, शियाइट, शिया लोगों का मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशन है वो बेरूत और इसी तरह के इसराइल और लेबनान और इसराइल के अपने जो नेबर्स हैं उनके साथ किस किस चीज़ों को लेकर सीमा विवाद है, फ़िलिस्तीन में गाज़ा पट्टी और वेस्ट बैंक, इसके बारे में पढ़ लीजिए, छोटा सा शॉर्ट नोट या विकीपीडिया पेज पढ़ लीजिए, आपको पता चल जाएगा। खैर जो ब्लास्ट हुआ बेरूत में उसका कॉज क्या था? A methyl isocyanate, B sodium glutamate, C ammonium nitrate या डी ब्लूटा, ब्यूटाइल सिट्रेट। ठीक है, चलिए वीडियो के एंड में इसके आंसर्स हम देखेंगे। अब आ जाते हैं न्यूज़ पे। पहली न्यूज़ है about the RBI MPC, monetary policy committee. इन्होंने पॉलिसी रेट्स को रिफ्यू-, रिड्यूस करने से रिफ्यूज़ कर दिया है। ये देखिए, रिफ्यूज़ कर दिया, रिड्यूस करने से मतलब रिड्यूस नहीं किया कह सकते थे, रिफ्यूज़ कर दिया, रिड्यूस करने से का मतलब है उनसे बहुत, उनके ऊपर काफ़ी दबाव था कि आप पॉलिसी रेट्स को रिड्यूस कर दीजिए, कि जो इंटरेस्ट रेट है काफ़ी कम हो जाए तो लोग अपने लोन के इंस्टॉलमेंट चुका पाएँ। लोग लोन के इंस्टॉलमेंट नहीं चुका पा रहे हैं क्योंकि कंपनियां जो बिजनेसेस हैं उनका धंधा हो नहीं रहा है अभी लॉकडाउन में। तो क्या है कि बैंकों का एनपीए बढ़ता चला जाएगा, है ना। तो क्या किया जाए, तो उन्होंने क्या किया, तो वो रिड्यू-, जो अगर वो रिड्यूस कर देते हैं अपना पॉलिसी रेट तो मार्केट में और पैसा सप्लाई हो जाएगा। ये तो किसी को भी बेसिक इकोनॉमिक्स किसी भी UPSC एस्पिरेंट को पता होगी, नहीं पता है तो मृणाल सर के, अ, जो लेक्चर्स हैं उनका जो प्लेलिस्ट है उसको आप पढ़ना चालू कर दीजिए, रमेश सिंह की किताब से पढ़ना चालू कर दीजिए, ग्यारहवीं बारहवीं के एनसीईआरटी बुक से भी आप पढ़ सकते हैं। तो क्या होता है कि जब बैंक का इंटरेस्ट रेट घटता है, आरबीआई अपना रेपो रेट घटाता है तो बैंक भी अपने इंटरेस्ट रेट घटा देते हैं, तो उससे मार्केट में ज़्यादा पैसा आ जाता है। मार्केट में पैसा आसान दरों पे लोन मिल रहा है तो लोग लोन उठा लेते हैं। फिर और क्या हो रहा है कि बैंक में सेविंग्स का रेट भी कम हो जाता है। अगर लोन कम रेट पे दे रहे हैं तो जो पैसा डाला है उसको जितना इंटरेस्ट देंगे वो भी तो कम देंगे अब ना। बैंक कोई घाटा सह के तो आपको देगा नहीं आपका इंटरेस्ट, तो आप भी पैसा बैंक में क्यों डालोगे, तो आप भी पैसा मार्केट में लगा दोगे कहीं, तो पैसा ज़्यादा आ जाता है मार्केट में। मार्केट में कहते हैं कि लिक्विडिटी बढ़ जाती है, लिक्विडिटी बढ़ जाती है तो इन्फ्लेशन बढ़ जाता है। अगर प्रोडक्शन नहीं बढ़ा हमारे देश में, जीडीपी या इकोनॉमी का साइज़ नहीं बढ़ रहा है, लेकिन पैसे की सप्लाई बढ़ गई, तो सामान उतना ही है पर पैसा ज़्यादा है, तो सामान का दाम बढ़ जाता है, इन्फ्लेशन हो जाता है। ठीक है, तो आरबीआई ने देखिए क्यों नहीं रेट को घटाया, उन्होंने कहा कि रिटेल और फूड इन्फ्लेशन ये दोनों उनके कॉज ऑफ कंसर्न है। रिटेल इन्फ्लेशन यानी खुदरा मुद्रास्फीति, मुद्रास्फीति जिसको हिंदी मीडियम वाले समझते हैं ये सारे टर्म्स, तो खुदरा मुद्रास्फीति जो है वो सीपीआई यानी कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स से नापी जाती है।
अब इन्फ्लेशन का तो पूरा चैप्टर है, बताने जाऊंगा तो पूरा एक घंटा उसी में निकल जाएगा। इन्फ्लेशन का चैप्टर आपको पढ़ के रखना चाहिए रमेश सिंह से, ठीक है। और फूड इन्फ्लेशन के देश में अभी भी हाई चल रहा है फूड इन्फ्लेशन, खाने के सामान के दाम ज़्यादा हैं। जो सब्जियों के रेट ट्रैक करते हैं वो देखेंगे कि अभी टमाटर बीच में काफ़ी हाई रेट का हो गया था, एकदम राइट now मुझे नहीं पता क्या रेट चल रहा है, पर बीच में साठ से अस्सी रुपये किलो टमाटर बिक रहा था, ठीक है। तो आरबीआई ने कहा कि इसलिए अभी हम, अ, मार्केट में लिक्विडिटी और नहीं बढ़ाएंगे, खाने के रेट, अ, ऑलरेडी बढ़ रहे हैं, आने वाले समय में क्या होगा हम उसको देखना चाहते हैं, ठीक है। आरबीआई ने एक one time restructuring of debt किया है, बार बार नहीं होगा ये, एक बार हमने किया है, ठीक है। जो स्ट्रेस्ड बोरोवर्स हैं, जो अभी नहीं चुका पा रहे हैं अपना इंस्टॉलमेंट, उनके लिए है। उसमें पर्सनल लोन, स्मॉल लोन और मीडियम लोन, ये तीन तरह के लोन शामिल किए हैं आरबीआई ने, ठीक है। लार्ज लोन जाहिर बात है शामिल, शामिल नहीं किए हैं। फिर देखिए इसकी जो डिटेल्स होंगी वो आईसीआईसीआई चेयरमैन केवी कामत हैं, वो एक, अ, कमेटी को हेड करेंगे, वो कमेटी डिसाइड करेगी। ये आपको एक थर्ड एमसीक्यू का आंसर मिल गया इसमें, ठीक है। तो ये आरबीआई ने क्या देखा कि, अ, आरबीआई ने खुद अपनी रिसर्च से ऐसा प्रोजेक्ट किया कि वर्स्ट केस सिनारियो हो सकता है मार्च 2021 तक एनपीए नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स बैंकों के 14.7% तक हो जा सकते हैं, ठीक है। यानी हर 100 रुपया जो बैंक ने लोन दिया है उसमें से 14 रुपया 70 पैसा अब बैंकों को नहीं मिलेगा। इस तरह की सिचुएशन हो जा सकती है जो कि बिल्कुल अलाउ नहीं की जा सकती है। एक, अ, बेसल नॉर्म्स जिनको कहते हैं, जिनको नहीं पता है ये टर्म नोट कर लीजिए, गूगल करके पढ़िएगा इसको। बेसल नॉर्म्स कहते हैं कि कम से कम 9% का तो ये, अ, मतलब, आरबी, अ, बैंकों के पास अपना कैश रिजर्व मेंटेन रहना चाहिए जितना वो लोन दे रहे हैं उसके ऊपर, ठीक है। और कितना एनपीए हो सकता है उसको लेकर भी बैंकों के नॉर्म्स तय होते हैं, इतना हाई एनपीए अलाउ नहीं किया जा सकता है। फिर एक और पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट जो आपसे एमसीक्यू में पूछा जाएगा वो ये है कि ये one time restructuring of debt सिर्फ उन्हीं को अलाउ किया जाएगा जो कि कोविड नाइन्टीन से जुड़े लॉकडाउन की वजह से जिनका लोन वो नहीं चुका पा रहे हैं। अगर ये लॉकडाउन के पहले से भी उनकी स्थिति डामाडोल थी, अब तो बेसिकली वो बिजनेस नहीं चला पा रहे हैं, तो उनसे बिजनेस ले लिया जाना चाहिए। जो कोई चला सकता है तो उसको दे देना चाहिए या एसेट मैनेजमेंट कंपनी के हवाले कर देना चाहिए। जितना बैंक अपना पैसा रिकवर कर सकें उनको रिकवर कर लेना चाहिए, ठीक है। ये जो आपको, अ, बैंक्रप्सी कोड है उसके तहत जो भी, अ, नियम लागू होते हैं उन सबको अप्लाई कर देना चाहिए। ये थी बात, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इस पर ज़रूर एक ना एक एमसीक्यू इस बार के एग्जाम में आपको मिलेगा। इससे रिलेटेड स्टैटिक का पोर्शन है, देखिए मॉनि-, मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी में कौन-कौन लोग होते हैं, इससे रिलेटेड कल, मेरे कल के वीडियो में मैंने बात की थी और एक एमसीक्यू भी दिया था, ठीक है। मॉनिटरी पॉलिसी कमेटी में कौन होते हैं, इस तरह की बहुत सारी कमिटी, बीच बीच में आरबीआई कमिटीज़, इसको सर्च करके नोट करके आप सेव करके रखिए अपने पास। नचिकेत मोर कमेटी, नरसिम्हन कमिटीज़, बहुत सारी कमिटीज़ बनी थी, ठीक है। तो उनके बारे में ज़रूर एक ना एक क्वेश्चन आ ही जाता है। चलिए अगली न्यूज़ पे चलते हैं, जो अभी हम, हमने एमसीक्यू में बात की थी। The cause of blast in Beirut has been identified as ammonium nitrate, ठीक है। अमोनियम नाइट्रेट की वजह से बेरूत में ब्लास्ट हो गया। कल तक तो 135 लोग मरे थे, आज जाहिर बात है कि तादाद बढ़ गई होगी।
इसकी वजह से क्या है, Central Board of Indirect Taxes and Customs CBIC ने, ठीक है, सेंट है sent out alert all across India, देश भर में उन्होंने अलर्ट जारी कर दिया है। अपने फील्ड ऑफिसर्स को बोला है कि जा जाके चेक करिए जहाँ जहाँ पर अमोनियम नाइट्रेट स्टोर किया गया है पोर्ट में या कंपनियों के गोदामों में, वहाँ वहाँ पर इसको पूरी सेफ्टी गाइडलाइंस के साथ स्टोर किया जा रहा है या नहीं, ताकि इस तरह की कोई दुर्घटना हमारे देश में ना हो। ठीक है, अगली न्यूज़ पे चलते हैं। आज देखिए एकदम शॉर्ट में मैंने सारी न्यूज़ कवर की है, दस मिनट से भी कम समय में हम आज की पूरी current affairs up to date हो जाएंगे। ठीक है, जीसी मुर्मू जो पहले lieutenant governor of J and K Jammu and Kashmir थे, उनको अब नया कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल बना दिया गया है। ठीक है, तो इससे सीएजी न्यूज़ में आ गया। लेफ्टिनेंट गवर्नर के राइट्स गवर्नर के राइट्स से कैसे अलग होते हैं, ये आपको चेक करना चाहिए। मैक्सिमम नहीं होते हैं अलग, ठीक है, मैक्सिमम केसेस में। बस कुछ एक केसेस में होता है कि जहाँ पे जैसे असेंबली नहीं रहती है तो गवर्नर अपने डिस्कशन पे बेसिकली होम मिनिस्ट्री, सेंट्रल जो गवर्नमेंट की जो होम मिनिस्ट्री है उसकी एडवाइस पे चलते हैं। पर आपको कंफ्यूज करने के लिए ऑप्शन ऐसे दे दिए जाएंगे कि आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि यहाँ पे अंतर है या नहीं है। ठीक है, तो आप बेसिकली आप या तो गवर्नर वाला चैप्टर मुझे याद नहीं आ रहा है लक्ष्मीकांत में लेफ्टिनेंट गवर्नर वाला पार्ट कवर किया गया है कि नहीं, आप बस गूगल कर लीजिए rights of lieutenant governor vis-a-vis या compare to the rights of governor, उसमें जो एक दो पॉइंट्स अलग होंगे वो आपको मिल जाएंगे। ठीक है, फिर सीएजी इंपॉर्टेंट हो जाता है। सीएजी का आपका जो दो तीन पेज का, दो ही पेजेस का चैप्टर है लक्ष्मीकांत में, उसको अच्छे से आप पढ़ लीजिए। आज ही जो जो मैं बोलता हूँ आज ही अगर आप पढ़ लेंगे, आज ही आपके दिमाग में एकदम फिट बैठ जाएगा। फिर मनोज सिन्हा जो भूतपूर्व यूनियन मिनिस्टर हैं, केंद्रीय मंत्री थे, उनको अब J and K Jammu and Kashmir का नया लेफ्टिनेंट गवर्नर अपॉइंट किया गया है। ठीक है, इसमें और डिटेल में जाने की ऐसे ज़रूरत नहीं है प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से, पर बात यह है कि अब सेंट्रल गवर्नमेंट चाहती है कि वैली में, कश्मीर वैली में, जम्मू एंड कश्मीर का जो नया यूनियन टेरिटरी है वहाँ पॉलिटिकल एक्टिविटी अब शुरू की जाए। ठीक है, तो ये एक पॉलिटिशियन को अब वहाँ का लेफ्टिनेंट गवर्नर बनाया गया है, तो वो सारी पॉलिटिकल पार्टीज से बात करेंगे, उनको क्या रिक्वायरमेंट है क्या नहीं है, इस तरह की पॉलिटिकल डिस्कशन अब वहाँ पे होंगी। तो उसकी वजह से वहाँ पे पॉलिटिकल एक्सरसाइज चालू होगा। वहाँ पर भी एक विधानसभा रखी जाएगी, चुनाव होंगे। जैसे पौंडीचेरी और दिल्ली में यूनियन टेरिटरी होने के बावजूद विधानसभा है। दिल्ली तो चलिए एक स्पेशल स्टेटस है दिल्ली का, पर ऐसे पौंडीचेरी भी एक यूनियन टेरिटरी है, पर वहाँ पे विधानसभा है, उसके चुनाव होते हैं बाकायदा, चीफ मिनिस्टर मिनिस्ट्री वगैरह सब बनती है। तो वैसे ही जम्मू कश्मीर में भी होगा, इसका ऐसा आ, ऐसी सरकार की योजना है। ठीक है, तो उसको धीरे धीरे इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। फिलहाल तो सारे राजनेता कस्टडी में है, बंद हैं अभी, उनको धीरे धीरे रिलीज़ किया जाएगा। आपके जो रैली होंगी, राजनीतिक रैलियाँ, उसमें पता नहीं क्या नारे लगेंगे, है ना, तो धीरे धीरे करके इस प्रोसेस को अब चालू किया जाएगा। ये अगली न्यूज़ पे चलते हैं। आ, दो लोगों की डेथ के बारे में आज हमने कवर किया है। श्यामल चक्रवर्ती, कॉमरेड श्यामल चक्रवर्ती हैं, जो कि CPM leader, veteran CPM leader हैं, बड़े senior Communist Party of India Marxist के नेता हैं, भूतपूर्व राज्यसभा मेंबर हैं और ऐसे ट्रेड यूनियन लीडर थे। तो कॉमरेड श्यामल चक्रवर्ती, उनका देहांत हो गया है। वो कोविड से उनका डायग्नोसिस हुआ था और उसके बाद वो हार्ट अटैक से उनकी मृत्यु हुई है। ठीक है, आपसे देखिए एमसीक्यू में पूछ लेगा कि कौन थे जिनका डेथ हुआ है, श्यामा चक्रवर्ती कौन है, तो आपको बताना है कि वो Rajya Sabha which which of the following are true about comrade Shyamal Chakraborty, ऐसा करके आपको आ जा सकता है। तो वो राज्यसभा मेंबर भी थे, ट्रेड यूनियन लीडर भी थे और वेटरन सीपीएम लीडर थे। ठीक है, देखिए रशियन स्पेस एजेंसी, इसका नाम आपसे पूछा जा सकता है, रॉसकॉस्मोस। ठीक है, ऐसे याद कर लीजिए, रॉसकॉस्मोस आपको आसानी से याद रहेगा। तो उसमें चार इंडियन एस्ट्रोनॉट्स की ट्रेनिंग चल रही है, किसके लिए? गगनयान प्रोजेक्ट के लिए। गगनयान प्रोजेक्ट क्या है? गगनयान प्रोजेक्ट क्या है? भारत अब एक ऐसा गगनयान, ऐसा स्पेस कैप्सूल होगा जिसको हम रॉकेट के जरिए चार इंसानों को स्पेस में भेजेंगे। वो हमारे ऑर्बिट तक में जाएंगे, अर्थ का ऑर्बिट करेंगे और वापस आ जाएंगे सात दिन के अंदर। ठीक है, तो वो आउटर स्पेस में नहीं जाएंगे, अर्थ की ऑर्बिट में जाएंगे, पृथ्वी की कक्षा में जाएंगे जिसे कहते हैं। ठीक है, तो अर्थ को ऑर्बिट करेंगे सात दिन तक, फिर वापस आ जाएंगे। इसके लिए उनकी ट्रेनिंग चल रही है, रशियन स्पेस एजेंसी उनको ट्रेनिंग दे रही है, रॉसकॉस्मोस ट्रेनिंग दे रही है कहाँ? गागारिन कॉस्मोनॉट ट्रेनिंग सेंटर में। गागारिन, गागारिन अगर जिन लोगों को पता है कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, आपको पता था कि नहीं। यूरी गागारिन, यूरी गागारिन जो है रशिया के वो एस्ट्रोनॉट थे जो विश्व के पहले व्यक्ति थे जो आउटर स्पेस में गए थे। नील आर्मस्ट्रॉन्ग सबसे पहले चांद पे गए थे, पर चांद तक जाने के पहले एक बार तो इंसान स्पेस में जाके घूम के वापस आता है, जैसे हमारे चार एस्ट्रोनॉट जाएंगे। तो वो पहले व्यक्ति थे यूरी गागारिन, तो उनके सम्मान में उनके नाम पे गागारिन कॉस्मोनॉट ट्रेनिंग सेंटर उस जगह का नाम रखा गया है। ठीक है, भारत से जो पहले व्यक्ति स्पेस में गए थे उनका नाम था, अ, कोई शर्मा थे वो, मुझे अभी राइट now एकदम तुरंत दिमाग से मिस हो गया है, बाकी बहुत फेमस नाम है उनका। अगर आपको पता है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। ठीक है, चलिए अगली न्यूज़ पे हम चलते हैं। मुकुंद लाट, लठ, मुकुंद लाठ या मुकुंद लठ, ठीक है, इनका नाम था। ये इन, इनका भी निधन हो गया अभी। ये अ, राकेश शर्मा, स्क्वाड्रन लीडर राकेश शर्मा थे जो चांद पे गए थे। देखिए बहुत ही फेमस है, बचपन से हम सब जानते हैं, अचानक से एकदम दिमाग से चले गया था। ठीक है, मुकुंद लठ जो है वो म्यूजिकोलॉजिस्ट थे, ठीक है, संगीत विशेषज्ञ थे, कल्चरल हिस्टोरियन थे। ठीक है, वो ये शब्द अब अधिकतर लोगों ने पहली बार सुना होगा कि ऐसा भी कुछ होता है। कल्चर के हिस्टोरियन थे वो। जयपुर में तिरासी वर्ष की आयु में उनका निधन हुआ। ठीक है, वो पंडित जसराज के स्टूडेंट थे और वो एक मैगजीन निकालते थे फिलॉसफी की, हिंदी में दर्शन शास्त्र की फिलॉसफी की अकेली मैगजीन निकलती थी या निकलती है, उसका नाम था उन्मीलन। ठीक है, आपसे बिल्कुल पूछा जा सकता है आर्ट एंड कल्चर के तहत कि मुकुंद लठ जो मैगजीन निकालते थे उसका नाम क्या था या उन्मीलन ये मैगजीन क्या है, तो आपको बताना है हिंदी की एकमात्र मैगजीन अबाउट फिलॉसफी है। ठीक है, देखिए आर्ट एंड कल्चर वगैरह से रिलेटेड न्यूज़ कम आती है और जनरली UPSC की कोशिश रहती है कि सवाल वही किया जाए जिससे संबंधित न्यूज़ में मामला चल रहा हो, तो इसलिए इस तरह की कोई भी न्यूज़ अगर आ जाए, खासकर स्पोर्ट्स अभी हो नहीं रहे हैं, तो स्पोर्ट्स से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ हो और इस तरह से आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ हो तो हमें बिल्कुल उसको नोट कर लेना चाहिए, गारंटी के साथ वो एग्जाम में आ सकता है। ठीक है, देखिए, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को एक एक्सक्लूसिव लाइसेंस डील मिली है to manufacture and distribute the American Covid vaccine Novavax. ठीक है, नोवावैक्स करके ये कोरोना की वैक्सीन, ऐसी ऐसा कहा जा रहा है कि ये वैक्सीन है, उसका सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को एक लाइसेंस डील मिला है। ठीक है, वो क्या करेंगे कि अपने देश में तो इसको मैन्युफैक्चर करके बेचेंगे ही, साथ ही साथ दूसरी लोअर इनकम और मिडिल इनकम कंट्रीज़ में भी बेचेंगे। हायर इनकम जो कंट्रीज़ होंगी, जिनको डब्ल्यू एच ओ ने हायर इनकम या हाई मिडिल इनकम ऐसा करके क्लासीफाई किया है, तो वहाँ पर वो इनको नहीं अलाउ नहीं किया जाएगा बेचने के लिए। वहाँ पर उन लोग खुद बेचेंगे शायद, या किसी और के साथ डील करेंगे। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को इंडिया में एक तो बेचने का एक्सक्लूसिव डील मिला है, पर जो दूसरे अदर लोअर इनकम और लोअर मिडिल इनकम कंट्रीज़ हैं वहाँ पे इनको नॉन एक्सक्लूसिव डील मिला है। वहाँ पे बाकी लोग भी बेच सकते हैं, <coughs> ये भी बेचेंगे। ठीक है।